Hello listeners, आज के ट्यूटोरियल में हम सीखेंगे कलर लाइब्रेरी। कलर लाइब्रेरीज का हम कैसे यूज़ करते हैं। फॉर एग्जांपल हमारे पास यहाँ पे कुछ एग्जांपल्स हैं, ये हमारे पास कुछ ऑब्जेक्ट्स बने हुए हैं थ्री डी में। अब हमने इनको क्या करना है, कलर लाइब्रेरी के थ्रू इनको यूज़ करना है। तो हम क्या करेंगे, सबसे पहले स्वैचेस पैनल को ओपन करेंगे राइट हैंड साइड से। जैसे आप स्वैचेस पैनल को ओपन करोगे तो हमारे पास ये स्वैचेस पैनल का विंडो जो है वो ओपन हो जाता है। इसको हम डॉक करते हैं और अगर हम इसके बॉटम में देखेंगे, यहाँ पर हमें एक आइकॉन शो होता है, लिखा हुआ है स्वैच लाइब्रेरीज मेनू। हम इसके ऊपर क्लिक करते हैं तो हमारे पास यहाँ पर स्वैच लाइब्रेरी का मेनू जो है वो ओपन हो जाता है। यहाँ पे अगर आप देखोगे हमें डिफरेंट डिफरेंट मिलते हैं, art history, celebration, colour book, colour properties, corporate, default swatches, ये सारे के सारे जितने भी हैं ये हमारे लाइब्रेरी मेनू की है। फॉर एग्जांपल हम यहाँ से सिलेक्ट करते हैं नेचर। अगर हमने नेचर को सिलेक्ट किया तो हमारे पास इसका फ्लाई आउट मेनू ओपन हो जाता है और यहाँ से हम कोई भी अपना ऑप्शन को सिलेक्ट कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल हमने किया फ्लावर को, जैसे ही हमने फ्लावर के ऊपर क्लिक किया हमारे पास फ्लावर की प्रॉपर्टीज का डायलॉग बॉक्स ओपन हो गया। ये जो आप देख रहे हैं सारे के सारे कलर, इनको हम बोलते हैं कलर ग्रुप। मीन्स ये हमारे पास डिफरेंट डिफरेंट कलर ग्रुप्स हैं। अब इनको क्या करेंगे, हम सबसे पहले इसके ऊपर क्लिक करेंगे अपने आइसोलेट्स में आने के लिए, इस ऑब्जेक्ट को सिलेक्ट करेंगे। ऑब्जेक्ट को सिलेक्ट करने के बाद आप यहाँ से कोई भी कलर को सिलेक्ट करोगे वो हमारे ऑब्जेक्ट में अप्लाई हो जाएगा। आप देख सकते हैं, फॉर एग्जाम्पल आप इसके ऊपर जो कलर आप देना चाहते हैं वो आप इसके ऊपर अप्लाई कर सकते हैं। इस ऑब्जेक्ट के ऊपर हमने करना है for example this colour, next object. ये हम देख सकते हैं कि साथ के साथ हमारे पास कैसे कलर्स जो है वो शो हो रहे हैं। अब हम इससे बाहर आएंगे, फ्लावर मेनू को क्लोज करेंगे, स्वैचेस को भी क्लोज करेंगे और इसको हम यहाँ पे ड्रैग डाउन कर देंगे। मीन्स that कि जो हमारा कलर लाइब्रेरीज है इसके इसको यूज करने के लिए हम स्वैचेस पैनल का यूज करते हैं। उसको यूज करने के लिए मीन्स कहने का मतलब यही है कि हम कलर लाइब्रेरी से अपनी मनपसंद का कलर जो है वो अपने ऑब्जेक्ट्स के ऊपर फिल कर सकते हैं with with the help of colour libraries. Thank you.